प्रठम भार्तियों महिला थी तो एवरिस्ट अभियान के अपने अनुभवों को उन्होंने किस प्रकार से हमारे साल साचा किया है चलिए इस पार्ठर पढ़ते हैं एवरिस्ट मेरी शिखर यात्रा तो बच्चो शिरू करते हैं बचेंद्री पाल जी के जीवन परिच्च से इनका जन्म उत्तरांजल के चमोली गाउं में 24 मई 1954 को हुआ इनके माता पिता गरीब थे तो बच्चे वो इनको आठी क्लास से आगे पढ़ाई लिखाई नहीं करा पा रहे थे तब बच्चंद्री पाल ने अपनी पढ़ाई लिखाई का खर्चा सिलाई कढ़ाई करके जुटाना शिरू किया और दस्वी बास करने के बाद उनके प्रिंसिपल ने उनके पिता को उसके आगे की पढ़ाई के लिए सहमत किया और घर की ऐसी विशम परिस्थितियों के बाव जुद बेटा उन्होंने संस्क्रेट में MA और फिर B8 की शिक्षा भी हासिल की लक्षे के प्रती इसी समर्पन भाव ने उन्हें एवरेस्थ पर विजय दिलाने वाली पहली भारतिये परवता रोही होने का गौरव दिलाया तो बच्चो शुरू करते हैं अब उनके दौरा लिखा गया ये पार्ट जिसमें उन्होंने अपने एवरेस्थ अभियान के अनुभव का वर्णन किया है बिटे इस पार्ट में वो बताती है कि एवरेस्थ अभियान किस प्रकार से शुरू किया गया और कैसे पहली बार जब वो नामचे वजार में पहुंची और उन्होंने वहाँ से एवरेस्ट की श्रेणियों को निहारा तो उसे देखकर वो हैरान हो गई और वहाँ के जो लोग है नेपाली लोग वो उसे सागरमाथा कहते हैं और उनके साथ रहने के कारण उनसे जुडाव के कारण लेकी का को ये सागरमाथा नाम जो है बहुत पसंद आया पिटे अभियान दल का नेत्रतव जो है उपनेता प्रेमचन कर रहे थे और अपने इस अभियान को शिरू करने से पहले ही उनने एक बुरी ख़वर मिली कि उनसे पहले जो सूला लोगों का दल उपर गया था उसमें से एक किमरती हो गई और चार घायल हो गई ये सुनकर सारे अभियान दल के सदसे थोड़ा घबरा गए तो करनल खुलर ने उनने कहा कि इस प्रकार के अभियान में जान का खत्रा तो बना रहता है और हमें इस से नहीं घबराना है और उन्होंने उनकी इस अभियान यात्रा के बारे में जानकारियां दी और उनको ये अव्यवस्तित रूप से गिरना होता है जिससे क्या होता है वहाँ पहाडों में गहरी गहरी बर्फ के पहाडों में गहरी गहरी दरारे खाईयां पड़ जाती है जिनसे जान का खत्रा बना रहता है और उन्होंने ये भी बताया कि इस अवियान में हर परवतारोही को कहीं न क नहीं इसका सामना करना ही पड़ सकता है मीनू मैता ने उनके अभियांत्रिकी कारें के बारे में जानकारी दी और उसके बाद बेस कैम्प में उनसे तेंजिंग अपनी पुतरी डेकी के साथ मिलने आए और उन्होंने सभी आरूईयों को उनका होसला बढ़ाया और बचंदरी पाल को ये कहा कि मुझे लगता है कि तुम पक्की परवती लड़की हो और तुम्हें पहले प्रयास में ही एवरेश शिखर पर पहुंच जाना चाहिए ऐसा कहकर उन्होंने सबको शुब कामनाए दी बिटे इसके आगे की कता मैं आपको अगली कक्षा में समझाओंगी तब तक आप इतना पढ़üne हूए पाट को पढ़ें और समझें That's all for today. If you have any doubts, you can leave your queries on Google Classroom. Thank you so much students. Have a nice day.